नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका टारगेट 2022 के इस सेशन में, जहां पर हम लोग डिस्कस करेंगे एक बहुत ही important current affair. It talks about circular economy और इस टॉपिक को आप मैल्थुसियन थ्योरी से जोड़ सकते हो, इसको आप लिमिट्स टू ग्रोथ मॉडल से जोड़ सकते हो, राइट। कैसे जोड़ेंगे, चलो आज के सेशन में वही चीज़ें डिस्कस करेंगे। एनीवेज, बट डिस्कशन करने से पहले पहले समझ तो लेना सर्कुलर इकोनॉमी होती क्या है। दोस्तों आपने शायद पढ़ा होगा ना that humans बहुत ही ज़्यादा रिसोर्स कंज्यूम कर रहे हैं और आने वाले समय में एक ऐसा पीरियड जब आए, uh, मतलब वो तो खैर पीरियड स्टार्ट हो चुका है जहाँ पर हमें रिसोर्सेज क्रंच देखने को मिल रहा है, राइट। तो सर्कुलर इकोनॉमी बात करती है सस्टेनेबिलिटी की, राइट, सस्टेनेबिलिटी, राइट। और सस्टेनेबिलिटी की जब भी बात करें, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल याद आपको दिमाग में क्लिक कर देना चाहिए, जहां पर हर एक एस्पेक्ट में the world want to become sustainable. मतलब ऐसा नहीं दैट आप रिसोर्सेज का इस्तेमाल करना बिल्कुल घटा दो, ना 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 ना, रिसोर्स का इस्तेमाल करना घटाओगे तो भाई कैसे चलोगे, राइट, वो तो पॉसिबल नहीं है। बट हाँ, रिसोर्स के इस्तेमाल को आप ऑप्टिमाइज कर सकते हो, राइट। कैसे? जैसे से फॉर एग्जांपल आपका कोई कंपनी है, राइट, आपने कुछ एक लाउड स्पीकर बनाया, ठीक है। अब लाउड स्पीकर में बहुत कुछ you know चाहिए होता है, जैसे uh, कुछ कुछ मेटल्स चाहिए होता है जो कि काफ़ी ज़्यादा प्रेशियस मेटल्स होते हैं, राइट। अगर सोचो आपका हेडफोन खराब हो गया तो आप तो उसको फेंक दोगे लाउड स्पीकर को, हेडफोन को, है ना, क्योंकि हमें पता नहीं दैट उससे उस रिसोर्स को कैसे एक्सट्रैक्ट किया जा सके, राइट। बट स्टिल वो अभी भी रिसोर्स है लेकिन, है ना, बट हमारे लिए वो रिसोर्स नहीं है, ठीक है। रिसोर्सेज का तो यही ना डेफिनेशन होता है जी, ऐसा आप कोई भी सब्सटेंस जिसकी यूटिलिटी हो आपके लिए, that is the resource for you. But अगर वो यूटिलिटी है ही नहीं तो वो रिसोर्स है ही नहीं हमारे लिए। जैसे पहले मशरूम, राइट, पहले हम लोग उसको मेंढक का छत्ता बोला जाता था मशरूम को, है ना, लोग खाते ही नहीं थे। बट बाद में जब पता चला दैट उस मशरूम को खाया भी जाता है ना, तब उसकी प्रोडक्शन ऐसे हो गई। मतलब जब तक पता नहीं था तो वो हमारे लिए वो रिसोर्स नहीं था, बट जब पता चला तो उसका कॉस्ट बढ़ गया, समझ लो बात। यही चीज है बेसिकली सर्कुलर इकोनॉमी की भी बात की जा रही है दैट कोई भी हर एक चीज जो है ना circular economy as a resource देखता है उसको, राइट, और बोलता है दैट उस वेस्ट को मैनेज करना चाहिए हमें, वो भी सस्टेनेबल तरीके से, जिससे इकोसिस्टम को जो है ज्यादा से ज्यादा नुकसान ना हो, राइट। इससे क्या करोगे, जैसे मैंने बोला ना वो हेडफोन का बात लिया, राइट, तो अगेन हेडफोन जब खराब हो गया तो वो वेस्ट आपका क्रिएट हो गया। अब उस वेस्ट को हम लोग फेंक देते हैं, राइट। अब यहाँ पे सर्कुलर इकोनॉमी में बात की जा रही है दैट क्यों ना उस वेस्ट को कलेक्ट किया जाए और उसको सेग्रीगेट किया जाए ना। यहाँ पर आप कंफ्यूज कर सकते हो, अरे कलेक्शन और सेग्रीगेशन में क्या डिफरेंस है। देखो कलेक्शन मतलब आपने जो हेडफोन फेंका उसको कलेक्ट करना, अब सेग्रीगेशन मतलब हेडफोन से भी वो वाला मटेरियल को निकालना जो कि इंपॉर्टेंट है आपके लिए, ठीक है। क्योंकि अगेन जब हेलीको हेडफोन जब बर्बाद हो जाता है तो उसका कुशन वो क्या काम का होता है थोड़ा ना, नहीं ना, कोई काम का नहीं है, उसको फेंक दो, है ना। बट उसके भीतर वाला जो डिवाइसेस होता है उन सबको आप शायद उससे सिल्वर को एक्सट्रैक्ट किया जा सकता है, शायद उससे कोई दूसरा मेटल है या फिर कुछ ऐसा चीज़ें हैं जिसको आप फिर से रिमॉडिफाई करके you know sell out कर सकते हो, राइट। तो उन सब चीज़ को पहले तो कलेक्ट करना, उसके बाद उस इंपॉर्टेंट मटेरियल को सेग्रीगेट करना, उसके बाद सेग्रीगेशन करके उसको, जैसे अब सोचो कुछ मेटल सेग्रीगेट हुआ या फिर कोई छोटा मोटा डिवाइस सेग्रीगेट हुआ, उसको कैसे यूज़ में लगाओगे, राइट। तो यूज़ में लगाना मतलब क्या, उसको रिसाइकिल करना, है ना, क्योंकि पहले तो उसको रिसाइकलिंग फैसिलिटी में भेजेंगे, उसके बाद फाइनली उसको रिसाइकिल करके एक नया प्रोडक्ट लॉन्च करेंगे जिसको अल्टीमेटली फिर से मार्केट में बेच देंगे, राइट। उससे मार्केट में भेजोगे, फिर से वो यूटिलाइज होगा, फिर से वो वेस्ट जनरेट होगा, तो ये साइकिल चलता रहता है। इसीलिए इसको बोल, इस इकोनॉमी को बोला जा रहा है सर्कुलर इकोनॉमी। अब इस इकोनॉमी से फायदा ये है दैट वेस्ट मैनेजमेंट जो है ना बहुत घट जाएगा दोस्तों, <laughs> राइट। और कहीं ना कहीं रिन्यूएबल एनर्जी प्रोजेक्ट्स को भी काफ़ी ज़्यादा you know एक पुश मिलेगा, क्योंकि अल्टीमेटली हम सब चीज को रिन्यू करना चाहते हैं, है ना। और ये इस चीज को जैसे कि मैंने पहले ही बोला, इकोनॉमी के जो है ना लिमिट्स टू ग्रोथ मॉडल से आप डायरेक्टली इसको जोड़ सकते हो, शॉक हो जाएगा। देखो लिमिट्स टू ग्रोथ मॉडल भी वही बोलता है दैट, मतलब वो एक एक्स्ट्रापोलेशन मॉडल है, पहले तो ये बता दे रहा हूँ, ठीक है, जो क्या फॉरेस्टर और मीडोज भाई साहब के द्वारा दिया गया था। इसमें बोला क्या जाता है दैट समय के साथ साथ जो है ना <coughs> एक ऐसा समय आएगा, दैट इज वो समय माना गया है 2180, ठीक है। उस समय में जो है ना, अभी तो पॉपुलेशन भी बढ़ रहा है, सब कुछ बढ़ रहा है, पॉल्यूशन भी बढ़ रहा है, इंडस्ट्रियल आउटपुट भी बढ़ रहा है, सब कुछ बढ़ रहा है, राइट। बट साथ साथ रिसोर्स जो है अवेलेबिलिटी वो घट रहा है, है ना। बट कहा गया 2010 तक सब जो है कोलैप्स कर जाएंगे, सब कोलैप्स कर जाएंगे, ऐसा ये टाइम पीरियड बताया गया 2100। ना ये कौन है, ये कौन भविष्य मतलब मीडोज भाई साहब या फिर फॉरेस्टर भाई साहब क्या कोई आ, मतलब आ, भगवान थे क्या? उन लोगों को क्या फ्यूचर देख रहा था क्या? नहीं नहीं, ऐसा नहीं थे। उन लोगों ने सिमुलेशन मॉडल यूज किया था, सिमुलेशन मॉडल, राइट। ये कंप्यूटर मॉडल है जिसके आधार पर इन्होंने उसको, उस मॉडल को रखा और देखा दैट 2000 अराउंड 100 तक जो है पूरा धरती जो है कोलैप्स कर जाएगा। क्यों? क्योंकि इसका रिसोर्स बेस कोलैप्स कर जाएगा। बट क्या इतना आसान है यार, इतना हम लोग मतलब उसको कोलैप्स करने देंगे? नहीं, हम ह्यूमन है, right. We can bring changes. मतलब कहीं ना कहीं अगर ये कोलैप्स कर जाएगा यह बोल रहे हैं, मतलब हम बोल सकते हैं दैट इनका थ्योरी जो है थोड़ा डिटर्मिनिस्टिक इन नेचर है, है ना, यही ना बोल सकते हैं जी। तो ओवरऑल ये ग्रोथ का मॉडल, पहली बात तो हम लोग ये देखते हैं दैट इसको रखा किसके द्वारा गया था। ये रखा गया था 1972 में क्लब्स ऑफ रोम के द्वारा इस मॉडल को प्रेजेंट किया गया था। एक्चुअली देखो, इससे पहले ना बहुत कुछ चीजें आजू बाजू दुनिया में चल रही थी।
जैसे, जैसे इंडस्ट्रियलाइजेशन बढ़ रहा था, इंडस्ट्रियलाइजेशन अगर बढ़ेगा तो ऑफ कोर्स पॉपुलेशन भी बढ़ेगा, क्योंकि इंडस्ट्रियल, अरे भाई इंडस्ट्रियल आउटपुट कब बढ़ेगा? जब पॉपुलेशन बढ़ेगा तभी ना जी, कॉमन सेंस, या फिर vice versa, right. Industrial output बढ़ रहा है, लोगों के पास, अ, यू नो इनकम आ रहा है, लोगों का लिविंग स्टैंडर्ड बढ़ रहा है, तो ऑफ कोर्स पॉपुलेशन भी बढ़ेगा, राइट। पॉपुलेशन बढ़ेगा तो ऑफ कोर्स रिसोर्स क्रंच होगा, रिसोर्स क्रंच होगा, पॉल्यूशन बहुत ज़्यादा ब-, बढ़ जाएगा, पॉल्यूशन बढ़ जाएगा, तो ये सब इंसिडेंट्स बेसिकली देखा जा रहा था दैट हाँ ये सब चीज़ें तो हो रही है, राइट। तो क्यों ना उसी चीज को हम एक कंप्यूटर मॉडल में रखकर हम लोग प्रेजेंट कर दें, क्योंकि तब के समय देखो अभी जितना दुनिया मैच्योर्ड है, क्या इससे पहले दुनिया मैच्योर्ड था? राइट, नहीं था। बट उस समय के मुताबिक तो इन लोगों ने, जिन लोगों ने भी ये थ्योरीज रखे थे वो लोग तो काफ़ी ज़्यादा मैच्योर्ड लोग होंगे, राइट। प्रोबेबली उन्हें पता नहीं था दैट हाँ दुनिया इतना ज़्यादा बदल जाएगी, राइट। जब अभी हम लोग मतलब एलियंस खोजने निकल गए, एक्सोप्लैनेट्स खोजने निकल गए, तब शायद दुनिया को इतना पता भी नहीं था। एनीवेज, बट ये सब चीज़ें को मद्देनजर देखते हुए इंसान की सस्टेनेबिलिटी को जो है ना इंश्योर करना एक बहुत बड़ा चैलेंज था इनके पास, राइट। इसीलिए इन्होंने कोई प्रेडिक्शन नहीं किया ना, ना ये मॉडल कोई प्रेडिक्शन वाला मॉडल नहीं है दैट हाँ फ्यूचर में ऐसा होगा, नहीं नहीं नहीं, प्रेडिक्शन नहीं है, ये प्रोजेक्शन वाला मॉडल है। मैंने बोला ना एक्स्ट्रापोलेशन वाला मॉडल है, राइट। जहां पर कंप्यूटर मॉडल में कुछ कुछ डेटास फीड अप कर दिए गए और वो डेटास कहां से मिले थे? ऑफ कोर्स जो तब के समय का पॉल्यूशन Trends डेटा था, वर्ल्ड में रिसोर्सेज का क्रंचेस कैसे हो रहा है, कैसे वर्ल्ड की रिसोर्सेज को यूटिलाइज किया जा रहा है, वो सारे डेटा तो तभी भी अवेलेबल थे ना जी। तो उस समय के हिसाब से बेसिकली एक्स्ट्रापोलेट करके देखा गया दैट फ्यूचर में क्या होने वाला है। एक्स्ट्रापोलेशन का बोले तो जैसे एग्जांपल ले लो, है ना, जैसे फॉर एग्जांपल आप एक Geography में ही एग्जांपल ले लेते हैं, राइट। जैसे आप सोचो कोई रीजन है, राइट, वहां का टेम्परेचर पहले इतना था, रेनफॉल पहले इतना था, राइट। अभी क्या हो रहा है, टेम्परेचर धीरे धीरे बढ़ रहा है, राइट, और रेनफॉल धीरे धीरे उस रीजन का घट रहा है। तो आप क्या फ्यूचर को एक्स्ट्रापोलेट कर सकते हो दैट फ्यूचर में क्या होगा? अगर पास्ट में सौ साल का कुछ ऐसा परफॉर्मेंस रहा और सौ साल का कुछ ऐसा परफॉर्मेंस रहा, तो आने वाले सौ साल में भी तो आप इसको अगर सिंपली कुछ नहीं, इसको ग्राफ को पॉइंट्स को मीटअप कर दो बस और ग्राफ को बढ़ा दो, ऑटोमेटिकली वो जो चीज आएगा ना वो हुआ प्रोजेक्शन, वो है एक्स्ट्रापोलेशन। और वो एक्स्ट्रापोलेशन किसके आधार पर करते हैं? बाय एनालाइजिंग द तब का जो भी डेटा आपके पास प्रेजेंट है, जैसे वर्ल्ड रिसोर्स का डेटा, जैसे पॉल्यूशन Trends का डेटा, राइट, उनके आधार पर बेसिकली एक्स्ट्रापोलेट करके इस थ्योरी को जस्टिफाई किया जाता है, जिसका नाम है limits to growth model. Now नाम से ही पता चलता है ग्रोथ, राइट, लिमिट्स, उस पर लिमिट लग रहा है, ग्रोथ पे लिमिट लग रहा है, मतलब दुनिया ग्रोथ कर रही है, डेवलप हो रही है दुनिया, बट एक पॉइंट ऐसा आएगा जब उस पर लिमिट लग जाएगा, right, that is called limits to growth. जैसे जैसे मैल्थ्यूसियन थ्योरी में आपने देखा है पॉपुलेशन थ्योरी में क्या उन्होंने मैल्थुसियन ने बोला था दैट पॉपुलेशन जो है वो ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन से बढ़ रहा है, फूड अवेलेबिलिटी, रिसोर्स अवेलेबिलिटी जो है वो आपका जाके अर्थमेटिक प्रोग्रेशन से बढ़ रहा है। तो जब ये अर्थमेटिक प्रोग्रेशन से बढ़ेगा तब तो धीरे धीरे ना बढ़ेगा जी, और जब पॉपुलेशन ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन से बढ़ेगा तब तो एकदम एक्सपोनेंशियल तरीके से बढ़ेगा ना जी, राइट। तो अगर ऐसा होगा तो एक पॉइंट ऑफ टाइम ऐसा तो जरूर आएगा ना जब पॉपुलेशन बहुत ज्यादा बढ़ जाएगा as compare to the availability of food, है ना, जिसके बाद जो है पॉजिटिव चेक्स आएंगे। यही सब चीजें तो हम लोगों ने माल्थुसियन थ्योरी में पढ़ा था, राइट। वही चीज ये भी जो थ्योरी है ना बहुत हद तक माल्थुसियन थ्योरी से इन्फ्लुएंस थ्योरी है, right. And in addition to Malthusian parameters of population, उनका उनका तो एक पैरामीटर था पॉपुलेशन, राइट, दैट पॉपुलेशन बढ़ेगा तो फूड अवेलेबिलिटी, पॉपुलेशन का फूड अवेलेबिलिटी के साथ उन्होंने रिलेट किया था, राइट। बट इन्होंने सिर्फ पॉपुलेशन ही नहीं लिया, इन्होंने नेचुरल रिसोर्स, अर्थ का कैपेसिटी क्या है to absorb pollution, industrial output, ये सारे अलग अलग फैक्टर्स को कंसीडर किया, राइट। तो आप देखो दोनों मॉडल आपको क्लियरली सेम सेम दिख रहा है, है ना, मैल्थुसियन थ्योरी भी ये भी, बट मैल्थुसियन थ्योरी में फूड की अवेलेबिलिटी को किसके साथ रिलेट किया गया था, पॉपुलेशन के साथ। बट यहां पे सिर्फ और सिर्फ पॉपुलेशन ही नहीं, pollution control, natural resource availability, earth का कैपेसिटी कितना है, इंडस्ट्रियल आउटपुट, ये सब सारे अलग अलग फैक्टर्स भी कंसीडर किए गए थे और उसी के आधार पर आपको ये limits to growth model present किया गया। किनके द्वारा? जे फॉरेस्टर भाई साहब के द्वारा। अच्छा, इनका जो मॉडल जो इन्होंने रखा था ना उसको हम लोग कहते हैं वर्ल्ड वन मॉडल, राइट, जो क्या आधार है सिस्टम डायनामिक्स के ऊपर। सिस्टम डायनामिक्स क्या है, मैंने बोला ना वो कंप्यूटर मॉडल, यही है सिस्टम डायनामिक्स मॉडल, राइट, जिसमें कंप्यूटर मॉडलिंग के थ्रू वर्ल्ड सिस्टम को एनालाइज किया गया था और अलग अलग वेरिएबल्स जो मैंने बोला ना, जैसे pollution, population, industrial output, resource, right, सब वेरिएबल को एक साथ उसके पास्ट में डेटा जो जो अवेलेबल थे उस हिसाब से एक्स्ट्रापोलेट करके बेसिकली देखा गया और देखा गया दैट अगर ये फ्यूचर में पॉपुलेशन बढ़ता है जिसके साथ इंडस्ट्रियल आउटपुट बढ़ता है, जिसके साथ पॉल्यूशन बढ़ता है एनवायरमेंटल, तो उससे ओवरऑल इंपैक्ट कैसा होगा, किसके ऊपर इंपैक्ट, सोशल लिविंग के ऊपर, हमारा सोशल लिविंग के ऊपर कैसा इंपैक्ट रहेगा, हमारी इकोनॉमिक सिस्टम के ऊपर क्या इंपैक्ट रहेगी, समझ रहे हो बात? तो ये चीज है। अच्छा, ये तो वर्ल्ड वन मॉडल में इन्होंने रखा ही था, बट बाद में इन्होंने वर्ल्ड मॉडल, वर्ल्ड वन मॉडल को मॉडिफाई करके वर्ल्ड टू मॉडल प्रेजेंट किया गया। चलो देखते हैं क्या बोला गया वर्ल्ड टू मॉडल में। वर्ल्ड टू मॉडल में बोला गया, पहले तो बता दे रहा हूं, ये पहले वर्ल्ड वन मॉडल जो है ना सिर्फ फॉरेस्टर भाई साहब ने दिया था, राइट।
वर्ल्ड टू मॉडल में फॉरेस्टर के साथ मीडोज भी आ गए, है ना। और अगेन जैसे वर्ल्ड वन मॉडल में इन्होंने extrapolation that is system dynamics model use किया था, वैसे ही सिस्टम डायनामिक्स का एक्स्ट्रापोलेशन मॉडल जो है यहाँ पर भी इस्तेमाल करके इन्होंने फ्यूचर को प्रेडिक्ट करने की कोशिश की। और इस मॉडल का जो फोकल थीम था वह यह था दैट अंडरस्टैंड करना था the impact of economic growth, population increment and resource utilization on future of mankind. इंसान का जो भविष्य है ना, उस पे इकोनॉमिक ग्रोथ का क्या इंपैक्ट रहेगा, पॉपुलेशन ग्रोथ का क्या इंपैक्ट रहेगा और रिसोर्स यूटिलाइजेशन का क्या इंपैक्ट रहेगा, राइट। और साथ ही साथ बिलीव करते थे that growth is limited by nature, nature के द्वारा जो है ग्रोथ को, इसलिए तो मैंने बोला ना दैट ओवरऑल इसको जो है ना डिटर्मिनिस्टिक मॉडल कहा जाता है। आप समझ गए क्यों कहा जाता था, क्यों? क्योंकि यहाँ पे बोला जाए दैट नेचर जो है वो ग्रोथ को डिटरमाइन करेगा, राइट। ये कौन से मॉडल में, अगेन डिटर्मिनिस्टिक मॉडल में ही बोला जाता है। और इस मॉडल में जो है ना पांच वेरिएबल्स को कंसीडर किए गए थे और वो वैसे पांच वेरिएबल्स थे जो आपस में इंटरडिपेंडेंट है। जैसे पॉपुलेशन, अब देखो पॉपुलेशन बढ़ेगा तो ऑब्वियस सा बात है per capita availability of food भी बढ़ेगी, राइट। पॉपुलेशन बढ़ रहा है, per capita availability of food बढ़ रहा है, राइट। तो इससे क्या होगा, ओवरऑल यू नो और भी ज्यादा प्रोडक्शन चीजें होंगी क्या नहीं, राइट। मतलब इंडस्ट्रियल आउटपुट भी बढ़ेगा, इंडस्ट्रियल आउटपुट अगर बढ़ना है तो ऑब्वियस सा बात है पॉल्यूशन भी बढ़ेगा। जब पॉल्यूशन, ये सब सब कुछ बढ़ रहा है, पॉल्यूशन बढ़ रहा है, फूड अवेलेबिलिटी मतलब पर कैपिटा आउटपुट बढ़ रहा है, तो इनडायरेक्टली जो मार पड़ेगा वह मार पड़ेगा रिसोर्स रिसोर्सेज के ऊपर, ठीक है। क्योंकि अब सोचो आउटपुट अगर बढ़ा है किसके थ्रू, रिसोर्सेज के थ्रू ही ना बनेगा जी, तो रिसोर्स तो घटेगा ना अल्टीमेटली, क्योंकि रिसोर्स, आप रिसोर्सेज का इस्तेमाल करके ही फाइनल प्रोडक्ट बना रहे हो ना अपना, ठीक है। तो यही चीज बेसिकली इसमें भी कंसीडर किया गया था इसके वर्ल्ड टू मॉडल में। क्या था ये पांच वेरिएबल्स, ध्यान रहेगा, याद रहेगा, चलो अच्छे से याद करना। और इस मॉडल में कुछ कुछ चीजें एज्यूम भी की गई थी, जैसे जैसे बोला गया था यहाँ पे देखो भैया रिसोर्सेज जो है ना वो लिमिटेड है, राइट, रिसोर्सेज की ज्यादा अवेलेबिलिटी नहीं है, कल्टीवेबल लैंड जो है वो भी लिमिटेड है। देखो ध्यान से, एक तो है रिसोर्सेज का लिमिटेशन, सब कुछ में लिमिटेशन लगा दिया, देखो सब कुछ लिमिट, देख लो एक चीज मैं बता दे रहा हूं पहले, limited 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 limited, right, सब कुछ लिमिटेड ही ऑलमोस्ट, ठीक है। इसीलिए हम इसको याद आ रहा है लिमिट्स टू ग्रोथ मॉडल क्यों कह रहे हैं, ये कहे काफी ज्यादा पेसिमिस्टिक थ्योरी लग रहा है ना, दैट्स सब कितना नेगेटिविटी नेगेटिविटी है, बट अगेन क्योंकि ये मॉडल है उस समय के हिसाब से ये model was very much important, क्योंकि जब से ये मॉडल आया ना दोस्तों उसके बाद से कहीं ना कहीं वर्ल्ड फोरा में वेरियस स्कॉलर्स वेरियस ज्योग्राफर्स के बीच में एक बहस छिड़ गया दैट हाँ हमें आने वाले समय में जो है रिसोर्सेज का यूटिलाइजेशन करना, आई मीन रिसोर्सेज का प्रॉपर यूटिलाइजेशन करना चाहिए। इसीलिए तो आज का जो हम लोग आर्टिकल जो देख रहे हैं सर्कुलर इकोनॉमी, किस लिए भाई, ये कहां से नया टर्म उछल के आ गया है ना? क्या आपको पहले दिखता था ये टर्म? नहीं, बट इस इन सालों में रिस्पेक्टिवली बहुत ज्यादा ये टर्म्स आपको देखने को मिल रहा है। सर्कुलर इकोनॉमी, सर्कुलर क्या है ये?
इसीलिए तो हम लोग बात कर रहे हैं क्योंकि इन मॉडल्स को ऑलरेडी हम लोगों ने पहले पढ़ा हुआ है, लिमिट्स टू ग्रोथ मॉडल, ठीक है। अगर ये मॉडल्स नहीं आते ना तो ह्यूमन जो है ना उतना ज्यादा कॉन्शियस नहीं होते शायद प्रकृति के प्रति, समझ रहे हो। तो इसीलिए यहाँ पे इस एज्यूम क्या किया गया मॉडल में, देखो मॉडल है मतलब सब कुछ चीजें एज्यूम तो करना ही पड़ेगा। अगर आप एज्यूम नहीं करोगे ना तब तो मॉडल बनेगा ही नहीं, नहीं तो नहीं तो पूरा क्रिटिक्स ही होगा उसका, है ना। अगेन मैं मान रहा हूं दैट ये जो भी अपन अज्यूम कर रहे हैं ना, ये सब कुछ में हम लोग क्रिटिसिज्म निकाल सकते हैं। अरे भाई मॉडल है तो क्रिटिसिज्म तो होगा ही, कौन ऐसा मॉडल है बताओ ना जहाँ जिसका क्रिटिसिज्म नहीं है, सबका होता है, राइट। बट अगेन जब तक आप एज्यूम करोगे नहीं ना तब तक मॉडल आप मॉडल को जस्टिफाई नहीं कर पाओगे, ठीक है। तो मॉडल कोई भी मॉडल हो, जैसे हम लोग वॉन थ्यूनेन का एग्रीकल्चर लोकेशन मॉडल पढ़ते हैं, वेबर्स इंडस्ट्रियल लोकेशन मॉडल पढ़ते हैं, राइट, उसमें भी कुछ ना कुछ एजम्पशन करते हैं ना जी, वैसे ही यहां पर भी एजम्पशन करना पड़ेगा। क्या क्या एजम्पशन है? वो एजम्पशन है दैट रिसोर्स जो है एक तो लिमिटेड है, राइट, एक पॉइंट ऑफ टाइम के बाद ज्यादा रिसोर्स हम एक्सट्रैक्ट नहीं कर सकते, जो क्या इवेंचुअली कहीं ना कहीं ट्रू है, राइट। बट कौन से रिसोर्स लिमिटेड है? वो नॉन रिन्यूएबल लिमिट है ना। रिन्यूएबल रिसोर्सेज क्या लिमिटेड है? अब वो तो ना सूरज की रोशनी से जो हम लोग पावर एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं वो क्या लिमिटेड है? नहीं, अनलिमिटेड है वो, है ना। तो वही चीज है। बट हाँ, इन्होंने इन जनरल रिसोर्सेज को लिमिटेड कहा, साथ ही साथ बोला इन्होंने कल्टीवेबल लैंड जो है ना वो भी लिमिटेड है, पॉल्यूशन एब्जॉर्प्शन कैपेसिटी जो है ऑफ इन्वायरमेंट वो भी लिमिटेड है, कल्टीवेशन कैपेसिटी ऑफ लैंड जो है ये भी लिमिटेड है। इस इसी के कारण जो है हम एग्रीकल्चर प्रोडक्शन एक लिमिट से ज्यादा नहीं कर सकते हैं। हमारी जो इन्वायरमेंट है बहुत पॉल्यूशन निकलता है उसको एब्जॉर्ब करती है, राइट, बट एक लेवल के बाद वो पॉल्यूशन एब्जॉर्ब नहीं कर सकती है, right. Give importance to tech capacity. जी हाँ, एक चीज जो यहाँ पे बहुत अच्छा किया गया, क्योंकि अगेन ये क्या है, सिमुलेशन मॉडल है ना जी, तो टेक्नोलॉजिकल कैपेसिटी और टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट को फोकस किया गया और बोला गया दैट हाँ कहीं ना कहीं resource recycling is possible, pollution control measures are possible, but still कितना देर तक आप कंट्रोल करोगे, एक तो ऐसा समय आएगा ही ना जब सब कुछ कोलैप्स हो जाएगा। वो चीज बेसिकली इस थ्योरी के द्वारा बोला गया है। जैसे कि मैंने पहले ही बोला, ये मॉडल है जहां पर एक्स्ट्रापोलेट किया जाता है ग्रोथ को in each factor and its impact. जैसे आ, अच्छा वही एक्स्ट्रापोलेट ग्रोथ को in each factor and its impact, मतलब जैसे ग्रोथ होगा ना तो कोई भी सेक्टर में, जैसे पॉपुलेशन ग्रोथ हो रहा है उसके साथ इंडस्ट्रियल आउटपुट बढ़ रहा है, राइट, इंडस्ट्रियल आउटपुट बढ़ रहा है, पॉपुलेशन बढ़ रहा है, साथ साथ पॉल्यूशन भी बढ़ेगा। अब ये सब सब कुछ अगर बढ़ेगा तो ये क्यों बढ़ रहा है? ऑफ कोर्स क्योंकि एक्टिविटीज, इंडस्ट्रियल एक्टिविटीज हो रही है, राइट, दैट इज रिसोर्सेज का खपत हो रहा है, पॉल्यूशन बढ़ रहा है, तो उसका इंपैक्ट भी तो हमें देखने को मिलेगा ना, ठीक है। और यही बोला जा रहा है दैट हाँ, अगर जैसे कि मेन एम क्या है growth, limits to growth model का, that at the long run हम इसको सस्टेनेबल वे में कर सके, राइट। और सस्टेनेबल वे में कैसे कर सकेंगे, जब हम पॉलिसीज को चेंजेस करेंगे, राइट। जैसे एसडीजी गोल, ये क्या है भाई, ये क्या तब के समय में था? नहीं था, राइट। जैसे सर्क्यूलर इकोनॉमी को प्रमोशन करने के लिए बोला जा रहा है, जैसे रिन्यूएबल एनर्जी की ज्यादा से ज्यादा इस्तेमाल करने को बोला जा रहा है, राइट। तो ये सब अलग-अलग फैक्टर्स है जिसको ओवरऑल जस्टिफाई किया गया है इस थ्योरी में और बोला गया है दैट हाँ, ये सब अगर किया जाए तो कहीं ना कहीं ग्रोथ हम लोग ज्यादा देर तक सस्टेन कर सकते हैं। समझ रहे हो बात? तो बेसिक जो है आपको मतलब, लिमिट्स टू ग्रोथ मॉडल का, वह आपको समझ जाना चाहिए दैट एक्चुअली में ये मॉडल बोलना क्या चाहती है, इसका क्या एम है और ये क्या अचीव करना चाहती है। देखो वही चीज बेसिकली ये मॉडल भी देख रहे हो, यही मॉडल है बेसिकली इसका ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन, जहां पर देखो ये क्या है, ये जो है ना पॉल्यूशन, पॉपुलेशन है, ठीक है। देखो पॉपुलेशन बढ़ रहा है एक समय तक, देखो ये है एक समय, है ना, इंडस्ट्रियल आउटपुट भी बढ़ रहा है एक समय तक, है ना, इंडस्ट्रियल आउटपुट अगर बढ़ रहा है, फूड अवेलेबिलिटी भी तो बढ़ेगा एक समय तक, राइट, और पॉल्यूशन भी बढ़ रहा है एक समय तक, बट ये सब तो बढ़ रहा है, बट इसके साथ साथ जो है ना रिसोर्सेज लेकिन घट रहा है रे भाई, है ना। तो यही चाहिए देखो, और 2100 तक जो है ये सब कुछ कोलैप्स कर जाएगा, जहां ना पॉल्यूशन बचेगा ना, आई मीन पॉल्यूशन भी कम होगा तब, फूड अवेलेबिलिटी भी घट जाएगी बहुत हद तक, पॉपुलेशन भी बहुत ज़्यादा घट जाएगी और रिसोर्सेज भी बहुत ज़्यादा हद तक घट जाएगी, जिसके कारण ओवरऑल यहाँ पर जो है बेसिकली क्रंच हमें देखने को मिल सकता है। मतलब ये जो कोलैप्स बोलते हैं ना, हमारा दुनिया जो है यह कोलैप्स कर सकता है, ठीक है। तो यह बेसिकली इन मॉडल्स के द्वारा वेरियस रन बोला गया, run one, run two, run three, run four, अलग अलग इसमें बोला गया दैट हाँ कैसे कैसे, मतलब ये तो सिमुलेशन मॉडल के भीतर का मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है। वेरियस रन्स के बारे में बोला गया, बोला गया कैसे वो चीजें एक समय के, आई मीन, समय के साथ साथ जो है रिसोर्सेज को धीरे धीरे खपत करते रहती है, करते रहती है, करते रहती है, करते रहती है, करते रहती है। मतलब ओवरऑल अगर हम लोग इस limit to of growth model का जिस्ट देखें तो यही बोला जा रहा है दैट फ्यूचर में जो है ना वर्ल्ड पॉपुलेशन, फूड प्रोडक्शन और इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन, ये सब कुछ चीजें बढ़ेंगी, right. World population, food production, industrial production बढ़ेगी, बट एक समय ऐसा आएगा जब बाद में यह जो है कोलैप्स भी करेगी। और वो कौन सा समय रहेगा? By the end of twenty first century, that is 2100 AD तक सारा रिसोर्स जो है यह कोलैप्स करने के कगार में पहुंच जाएगा। और मेन जो रीजन रहेगा कोलैप्स का वह रहेगा एनवायरमेंटल पोल्यूशन, राइट। और हमने तो पता पहले ही डिस्कस कर लिया था ना एजम्पशन में दैट अर्थ का जो इन्वायरमेंट का जो हमारा पॉल्यूशन एब्जॉर्प्शन का कैपेसिटी है वो बहुत कम है, है ना। तो अगेन इतना ज्यादा कर लेगी दैट और कैपेसिटी नहीं रहेगा अर्थ के पास, ठीक है। रिसोर्स, रिन्यूएबल रिसोर्सेज का यूजेज अंधाधुंध तरीके से हो जाएगा, आप तो देख ही रहे हैं, है ना। ये क्या है दैट अभी का जो रिवोल्यूशन जो चल रहा है, अभी जो पैराडाइम शिफ्ट कर रहा है, वो नॉन रिन्यूएबल से रिन्यूएबल की तरफ ही ना हम भाग रहे हैं जी, राइट। जिसके कारण एग्रीकल्चर लैंड कल्टीवेशन जो है वो भी बहुत हद तक कम अवेलेबिलिटी हमारे पास रहेगी, राइट। वैसे तो टेक्नोलॉजी रहेगा हमारे पास, बट टेक्नोलॉजी रिसोर्सेज को लिमिटलेस नहीं बना सकता, राइट। इसीलिए हमें क्या जरूरत है दैट आने वाले समय में रिसोर्सेज का रैशनल यूटिलाइजेशन। इसीलिए तो मैंने आज के टॉपिक में आपको सर्क्यूलर इकोनॉमी के बारे में बताया ना, समझ गए। देखो इसलिए बोलता हूं ना, कोई भी अगर टॉपिक को हम लोग पढ़ रहे हैं ना, ठीक है आप लोग पढ़िए, आपको जीएस पर्सपेक्टिव से पढ़िए, बट मैं आपको यहां पर इस क्लास में आपको अटेंड करने का फायदा यही होगा दैट आपको कुछ भी अलग से पढ़ना नहीं है, बट मैं ही आपको इतना पुश करवाऊंगा दैट कोशिश कर मेरी यही रहेगी दैट एक अटेम्प्ट में निकाल लो यार, क्योंकि यार बहुत बच्चों का टाइम लग जाता है, पता है Geography optional में लोग बोलते हैं सर दो, दो अटेम्प्ट लग गया, तीन अटेम्प्ट लग गया, है ना, बहुत ज़्यादा मतलब कचरा लगता है मुझे, है ना। तो इसलिए मेरा इनिशिएटिव यही रहेगा दैट हर रोज़ कुछ ना कुछ आपके दिमाग में घुसाता जाए, घुसाता जाऊँ, घुसाता जाऊँ, जिससे आपका एटलीस्ट वो चीज़ बना हुआ रहे, ठीक है। एनीवेज, अगर क्रिटिसिज्म ओवरऑल फॉरेस्टर मॉडल का हम लोग देखेंगे दोस्तों, इस मॉडल का एक बहुत बड़ा क्रिटिसिज्म यह है दैट इन्होंने जो वो एक्स्ट्रापोलेशन का मॉडल रखा था ना दोस्तों, ये पूरा दुनिया के लिए इन्होंने इन जनरल रख दिया था। आप बताओ, आप बताओ क्या दुनिया एक है? ऑफ कोर्स, मतलब आ, क्या हमारी पॉलिसीज इटली मानेगी? क्या यूएसए का पॉलिसी साउथ अफ्रीका मानेगा? कभी नहीं मानेगा। क्या ऑस्ट्रेलिया का पॉलिसी चाइना मानेगा? कभी नहीं मानेगा, राइट। हर एक देश जो है अलग-अलग है। कोई कोई देश डेवलप्ड कंट्रीज है, कोई कोई देश डेवलपिंग कंट्रीज है। अब डेवलप्ड कंट्रीज का अलग यू नो प्रॉब्लम है, डेवलपिंग कंट्रीज का अलग प्रॉब्लम है। कुछ कुछ जैसे अभी इंडिया, चाइना, यहाँ पे ओवर पॉपुलेशन का प्रॉब्लम है, राइट। कुछ कुछ ऐसे कंट्रीज है जैसे रशिया, जैसे कनाडा, यहाँ पर अंडर पॉपुलेशन का प्रॉब्लम है। अंडर पॉपुलेशन मतलब पॉपुलेशन इतना ज्यादा हो गया, मतलब इतना कम है वहां पर दैट रिसोर्सेज रिस्पेक्टिवली बहुत ज्यादा है, है ना। वो हुआ under populated country. Over populated country जैसे इंडिया, मतलब मतलब रिसोर्सेज की क्रंच देखने को मिल रहा है, बट पॉपुलेशन तो अंधाधुंध तरीके से बढ़े जा रहा है, बढ़े जा रहा है, बढ़े जा रहा है, राइट। तो इस मॉडल दैट इज फॉरेस्टर और मीडोज का जो मॉडल है ना लिमिट्स टू ग्रोथ का, सबसे बड़ा क्रिटिसिज्म यही है दैट इसने दुनिया को एक यूनिट माना है, बट इन रियलिटी जैसे मैंने बोला डेवलप्ड कंट्रीज अलग होते हैं, डेवलपिंग कंट्रीज अलग होते हैं, हर एक कंट्री के अलग अलग प्रॉब्लम होता है। तो आगे सबको एक साथ हमको नहीं माना जा सकता। ऐसा भी हो सकता है दैट शायद कल को नाइजीरिया में एकदम रिसोर्स क्रंच हमें देखने को मिल रहा है, राइट, बट तब जो है एकदम यू नो फ्रांस बहुत खुश है क्योंकि फ्रांस में कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, <laughs> राइट। ऐसा भी हो सकता है, you never know, right. तो ये सब चीजें हैं, इस मॉडल को बहुत ही ज्यादा ओवर सिंप्लीफाइड इन्होंने कर दिया है, राइट। कहीं ना कहीं मॉडल का जो भी प्रेडिक्शंस किया गया है इन मॉडल्स में वेरियस रन के थ्रू, राइट, बहुत ही ज़्यादा, अ, क्या बोल सकता हूँ, मतलब अजीब टाइप का प्रेडिक्शन है दैट हाँ ये हो जाएगा, है ना। फ्यूचर में ऐसा बोला गया दैट हाँ पॉपुलेशन बढ़ेगा तो पॉल्यूशन भी बढ़ेगा, आ, ये क्या कोई मतलब जबरदस्ती है क्या भाई, <laughs> ऐसा बढ़ेगा ही, है ना। तो ये सब चीज़ें बहुत मतलब अनरियलिस्टिक चीज़ें भी बोली गई है, बट क्योंकि अगेन ये मॉडल है तो आपको समझना पड़ेगा दैट इस मॉडल के लिमिटेशंस कुछ रहते हैं। एनीवेज, अगर इन चीज़ों को और भी अच्छे तरीके से आपको समझना है दोस्तों, तो अगेन आप सब समय हमारे क्लासेस ज्वाइन कर सकते हैं। Geography optional के ऑनलाइन क्लासेस चल रहे हैं, आप इन नंबर पे कॉन्टैक्ट्स कर सकते हैं। अगर इन क्लासेस को प्रॉपरली आपको अटेंड करना है, सीरियसली अटेंड करो भाई, give it a last attempt, है ना। मेक श्योर दैट यही अटेम्प्ट आपका लास्ट है और अगले बार निकालना है आपको एग्जाम, ठीक है। All the very best guys, good luck, bye bye, take care.